भारत दुनिया की पांचनी बड़े एकॉनमी है, थर्ड लाजिस्ट मिलेटरी है, और दुनिया भर की भारत मदद करता है, तो भारत उनाइटेड नेशन सेकेरिटी काउंसिल में, क्यों न हो, पाकिस्तान को आप तगड़ा मुल्क मानते हैं, मस्बूत ताकतवर मुल्क मानत किम अच्चान के पाकिस्तान की तो है उस घर को तोड़के निया घर बनाओ और पूरी पूरी सब्सक्राइब की सेकरोटी के साथ एक कश्मीरी पंडित फैमिली को सेटिल करता हूँ स्वागत है आप सभी का लेटेस रेक्शन मिक्स के एक और नए वीडियो में तो दोस्तों आज फिर मेजर साब का वीडियो है जो यूएस ने कुछ पाकिस्तानी या कंपनीस को ब्लैकलिस किया है क्योंकि वो नुकलियर और मिसाल स्मगल कर रहे हैं तो उसी के लिए उनको बै दोस्तों नौ लाख सब्सक्राइबर्स के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आप लोगों का आशिरवाद है कि यह चैनल बढ़ रहा है लोग इसको देख रहे हैं और यह आपसे गुजारिश है बिंती है कि आशिरवाद बना रहे है बहुत-बहुत धन्यवाद लोगों को फॉमर्म प्रम मिनिस्टर थे उखें ऑन अनगा बात बोली और बड़ी इंट्रेस्टिंग रात है कि अब्ले ब्लेर डिप्लोमसी में बहुत-बड़ा नाम है फॉर अब्लेम इस्टर थे उखें जानी मानी शक्सियत हैं बड़ी इजट सेन कानाम लिया जाता है Tony Blair ने बोला कि the trouble with the UN Security Council reform which of course should happen is absurd to think that India is not a permanent member but you could say that about other countries as well but leave aside that because the problem always with reforming the UN Security Council is how do you get consensus देखे बहुत बड़ी बात है यह यह indirectly क्या बोल रहे है इंडिया को होना चाहिए इसमें इशु क्या है मैं आपको बताते है इसमें इशु यह है कि भारत दुनिया की पांचमी बड़ी एकॉनमी है थर्ड लाजिस्ट मिलेटरी है अब दुनिया भर की भारत मदद करता है तो भारत UN Security Council में क्यों न हो होना चाहिए हग बनता है और भी ऐसे देश है जिनका हग बनता है मेरे इसाब सब ब्रजील का हग बनता है United Nations Security Council का जर्मनी का हग बनता है जर्मनी तो कोने चाहिए जाने का लेकिन क्या है कि जब तक consensus नहीं होगा पांच मेंबर है इसके पर्मिनेट फाइव मेंबर चाइना, अमेरिका, रश्या, इंग्लिंड और फ्रांस अब चाहर तो भारत के पक्ष में है चाइना इसको अरंगा डालता है इन चीज़ों तो जब तक ये पांचों हाँ नहीं बोलेंगे तब तक ये मामला आगे नहीं बढ़ेगा तो टोनी बलर का यही कहना है कि यार, how can you say no to India? Right It's absurd, यह तो बड़ी अजीब और गरीब सी बात है यार, अजीब और गरीब बात है कि India उसका मेंबर के रहे है अब देखे, कन्विंस करके तो चाहिना मानेगा नहीं नहीं मानेगा तो भारत को शायद कुछ ऐसा कदम उठाना पड़े कि जहां पे United Nations Security Council का भारत मेंबर बन जाए Because our membership of this institution is due for almost a decade plus एक और मैं बात बताना चाहता हूँ यह जो खुला है ना पूरे UN और UN Security Council बगार है यह 1945 का मामला है Second World War तब से कुछ हुआ नहीं Second World War को कितना टाइम हो गया बताओ 77-78 साल हो गया Second World War को इसका बेसिक स्ट्रक्चर है वही डियालिटीज आ चुकी है भारत 1947 में भारत एक बहुत नयाई थी गरीब मुल्क था बहुत गरीब मुल्क था क्योंकि अंग्रेश सारा चोरी करके ले गए थे बहुत गरीब मुल्क था भारत आज सिच्वेशन कोक्ली डिए थे इसमें कोई डाउट नहीं है लेकिन आज बिलकुल एक नए रूप में अभर कर रही है उस समय भारत दुनिया से चीज़ें मांगता था कि भई यह हमें दो सस्ते दामों में यह दे दो यह सब फैमिन में लोग मरते थे आज की तारीक में भारत उल्टा लोगों को दे रहा है भारत medicine supply कर रहा है, भारत food grain कर रहा है, भारत, you know, it's giving aid, it's giving soft loans, it's giving developmental assistance to the world, तो दुनिया बहुत बदल गई है, लेकिन United Nations Security Council चेंज नहीं हुआ, वो वही पुराने दक्यानुसी तरीके से चल रहा है, इसमें चेंज करना बहुत जरूरी है, चेंज आना बहुत जरूरी है दोस् पाकिस्तान, अच्छा, an unspecified number of Pakistani companies have been added to the list of 14 entities put on a US trade blacklist for their alleged involvement in missile and nuclear activities, naughty boy, फिर उन्होंने वही काम शुरू करती है, मैं बता रहा हूँ, FATF की ग्रे लिस्स से आपने पाकिस्तान को निकाला है, और पाकिस्तान फिर से अपनी पुरानी हरकतों पे, ये बास नहीं आने वादा, वही है, पेटिक करेंगे, कोई XYZ, आप उससे सरे नहीं सवाल पूछिया, पाकिस्तान को आप तगड़ा मुल्क मानते हैं मसBOOT TAKAT वर मुल्क मानते हैं, क्यों? क्यों? क्योंकि हम उपbooks रत रत लेता है। हर एक पाकिस्तानी को एक चीजग रती है कि हम इसलिए तगड़ें, क्योंकर हमारे पास आटमम है यही चूरन चल रहा है कब से इनके पास आटमम के अलावा कुछ नहीं है और अब वही आटमम इनके गले का पत्थर बन गया है बिल्कुल सही है गले में घंटी जैसे होती है यह बावा सा भारी पत्थर होता है गले में कि आदमी उसको लेकर ना तैर पाए ना चल है यही पाकिस्तान के साथ हो गया है अब पाकिस्तान यह कह रहे हैं ब्लैक लिस्ट में डाल दी अब पकड़े गए यह लोग नूक्लियर टेक्नालोजी और मिसाल टेक्नालोजी यह लोग बेच रहे हैं ब्लैक मार्केट में और उनकी कंपनी इसको यह सरकारी कंपनी इनको सिरक्र कंपनी है जो एक टो वेपन गरेट होता है platoon एक होता है नॉन वेपन गरेट नॉन वेपन करेट डाएं बाएं होता है दुनिया में रैइट नेर्जी के लिए भी हो सकते हैं यह我ज होता है लेकिन वेपन Black marketing कर रहे हैं नीजली मचीरं में भी Black marketing कर रहे हैं और मिसाल टेकन Düny टीकोलोजी में Black marketing कर रहे हैं बेच रह XL यह किसी को मैं बता रहा हूँ आपको 100% यह किसी ना किसी को भी बेच रहे हैं इसलिए इनको Blacklist में डाला है और जो एक आम potencial है ना कि हमारे पास item bum है हमारे पास bum है तुम्हारा bum बिक रहा है, मिलाम हो रहा है तुम्हारा bum ठीक है इस सब करेंगे इमराण खान says ready to forgive attackers, इसने election campaign लॉँच कर दी है इमराण खान ने और इमराण खान कहता है कि जिसने मुझपर हमला कर इसका हमला हुआ था इम्रान खान की ऊपर जा कि तीकर वाला की आसपास कहीं, गुजरात महातीविये पाकिस्तान मी, इसके अपर खाइबा हुआ, इसके ओपर हमला हुआ था। इम्रान खान ए मिला खाया कि मैं माफ करने और न हमुल आ है। ये भी सोच ले एक बार, क्योंकि हर समय आप गोल पोस्ट चेंज कर देते हैं, पहले इन्हों ने बोला, इमरान खान ने कि मुझे अमरीका मारना चाता है, फिर इन्हों ने बोला, जी राणा सना उल्ला और वो जो मेजर जेनरल था है, इसाई का, वो मुझे मारना चाता है, सभी इसको मारना चाते हैं, इसको सभी मारना चाते हैं, इमरान खान को, पता नहीं क्या इसमें कौन से हीरे जड़े में इमरान खान के अंदर, कौन सा सोना इसमें तराशा हुआ है, कि इमरान खान को सब मारना चाते हैं, और इससे हीरे सोने चीनना चाते हैं, ये इसका दि आ रहा हूं यह बंदा दोड़ेगा आप इसको दोड़ते वे देखेगा अगले एक मैंना अब इलेक्शन सर पर है ना यह हर जबे जाएगा रैलियां करेगा लेकिन वही वीलचेर वीलचेर होगी इसकी फिर वीलचेर से ख़ला होगा यह वीलचेर को नहीं छोड़ेगा जब दो पड़ी प्लेस दो विक्टम कार्ड लग अगर कोई टाइट करता है ना मेजर के लावजा को चाइनिज करते हैं आपको छोड़ा सा एक्जामपल देता हूं पाकिस्तान की जहनियत का पाकिस्तानी जो पॉलिटिशन्स हैं उन्होंने आईम एफ को विलन बना दिया यह महंगाई हो रही है ना उनकी वज़े से हो रही है या आएमेफ की वज़े से है जो आठे की और खाने की चीज़ों की जो किलत हो रही है या आएमेफ की वज़े से है यह बिजली के जो दाम बढ़ रहा है ना पर यूनिट या आएमेफ की वज़े से है जो गैस के दाम बढ़ की वज़े से पाड़ा है कुछ किया नहीं है इनका पाकिस्तानी सरकार का दोगलापन देखिए इन्हों ने IMF को विलन बना दिया जबकि IMF इनको ये बोल रहा है कि भाई सुधार लाओ IMF है कह रहा है कि गरीबों पे बोज मत डालो अमीरों पे बोज मत डालो तुम डोंट डोंट ट्रबल दपूर टाक्स दर इच यह IMF में फॉन रिकॉर्डियं को बोल चुका है कि भाई जो तुम तुम गरीब आमारा मर रहा है तुम उसको क्यों टाक्स कर रहे हो और अमीर अमीर टाक्स-फ्री है अमीर पैसा नहीं देते है टाक्स में गरीबों से मिडल क्लास से तुम पैसे लिए जा रहे हो और जो पाकिस्तान का करोड़ पती अरभ पती उसको फरक पड़ता है कि चालिस रुपए यूनिट बिजली है साथ रुपए बिजली है वो कहता तुम पांस रुपए यूनिट कर दो मुझे क्या फरक पता है पैसे लेते रहते हैं लोग यह जिस दिन पैदा हुए थे चौदा अगर्स तब से अमरीका से भीट मांग रहे हैं और अर्बों डॉलर लेकिन पता नहीं है मुनाफिक लोग हैं हिपोक्रेट्स हैं एहसान फरामोश हैं मुझे नहीं पता जिन से इतना पैसा पकड़ा है उन्हीं लोगों को बने देते सिर्फ चाइना को नहीं देता अब एक पाकिस्तानी चीन को क्यों नहीं बोलते हैं वह थिए निकाल देगा अट्रीट से पाशाने कोशिश करना एक बार चीन के सामने मतलब यह ऐसी भेगी बिली वने रहते हैं पाकिस्तानी चाइनीज ट्रीट दम प्रॉपरली। तो मेजर करता है एक चाइनीज करते हैं। इनके दो यभू है। बड़ा यभू छोटे अबू एक मजले अबू भी हैं फौज। टेक, एक तीन-तीन अबू हैं पाकिस्तानी हों और उसके बड़ा भू, मेजर, उसके बाद चीनि, उसके बाद भाइजिव आर्वी, शाप चाईनि के ख्लाफ पूछ नहीं कह Jub tort, चाईनिस को अईसे रेट पे लोन देते हैं ऐसे एसे रेट पे लोन देते हैं कि अगर पाईसथे तो नहीं Paakistaniy T30 नहीं है तो बाईसाँ फ फैसे फैसे प्रीय को moi- Nathan वहां पाकिस्थानी सरकार्बद शूड़ नकुर जते हैं 200 इसका बड़ा भाई नवाज शरीफ पकड़ेगा ठीक है, 100 यह आपस में अपने नौकरों नौकरों को बांट देंगे और यह चले जाएंगे अपने फिल्ड अपार्टमेंट में कर्स चुकाएगा कौन, तुम सोच रहे हो क्या चीनी अपना कर्स चोड़ेगा, चीनी जो है, वो अपना कर्स चोड़ेगा तो तुमारे मुल्क को कर्स में डाल रखा है, तुमारी गर्दन यहां से बखड़ेगा चाइना, ठीक है, यहां से बखड़ेगा, हलक के अंदर डालेगा हाथ और पेश से निकालेगा पैसा, और ये लोग बाग शुके होँगे वहांके, तर इस मामले में इम्रान खहंग सब बनाएं किष्ब मामले में इम्रान घलत नहीं बोल रहा है aware और ऑधी इस परच espeaus अपने लिया लिया है उसकी terms and conditions आपने आवाम को बताओ, नहीं बताएंगे, हिंदू की साजिश है, यहुदी की साजिश है, सब की साजिश है, यह है है करते हैं रहा ना कि जवान मिल्कुल जमीन पे आ जाए लेकिन बताना मद सच मद बोलना यसी को, तो मज़े लेते हैं हर रोज दे को, रिकॉर्डिंग कर लगता है, मुझे अच्छा लगता है, अब क्या है, पाकिस्तान और अफगान तालिबान डिसकस TTP Resettlement Plan, अब देखो, यह जो भूत है, यह दुबार आ गया, पाकिस्तान पिशली बार नहीं किया था है, इनका खौजा असिफ और इनका जो जनरल अंजुम, ISI चीफ, हमने जावर भी करा था, तो यह लोग गए वहाँ पर, और अफगान तालिबान से बात करी, अब यह बात कह रहे हैं, कि स्टेलमेट कहां पर हो गया, मतलब बात कहां पर रुक रखी है, पाकिस्तान यह कह रहा है, कि आप तहरी के तालिबान पाकिस्तान वालों को, जो TTP के अफगानिस्तान में, मिट्टी मिट्टी रेत रेत पत्थर पत्थर कहीं पे भी सेट्ल कर दो TTP को, बेखलोची तुम पईसा तो देगी, देगी नहीं, पाकिस्तान कहता है, यार अजीब बात कर रहे हैं, पैसे की तो बात ही नहीं हुई है, आप जानते हैं हम सुकीर है, अब ये अलग-अलग अक्सेंट में, वो पठान अक्सेंट में इनसे कुछ मांग रहा है, वो पजाबी अक्सेंट में इनसे कुछ कर रहे हैं, तो यहां पर बात रुकी है, वो कह रहा है, जी अफगानिस्तान में सेट्ल कर दो, कहता है ठीक है, तो पैसे तो लाओ, कौन से ज्यार बच्चों वालीबात कर रहे हो।। आख्यसी भी मुसल्मान कीह से टौनी खतम होगी। तो पठान पोला नहीं नहीं ? अब अब हम्हारी बैटिंग और जो तुम अब तुम घोशन करती है अब पठान बैटिंग करेगा।। possibly पा भ्रचों से बागगन बापेस। पाक यह पता नहीं बड़े बच्पना है इसाइए का चीफ पता नहीं इनका इतना बड़ा हो गया इसका यह कहते हैं टीटीप को सेट्ल करतेंगे सेटल क्या अभी कहीं कहीं तो रह रहा होगा उससे क्या फरक पड़ता है वो पाकिस्तान में रहे, अफगानिस्तान में रहे वो जब सेटल हो जाएगा तो क्या करेगा TTP वाला वो केमिस्ट की दुकान खोल लेगा, वो फलकी रिड़ी लगाएगा वो जिन्दगी तर उसमें सिर्फ कलमे वाली उंगली से काम करा वो इम्रान खान की बेकूफी, बस इम्रान खान ने बोला पाकिस्तान में लिया ओ, अब चुनाओं होने वाले हैं, जा सामने भी डिसकस करा था, इम्रान खान दुबारा प्राइम मिनिस्टर बनेगा, 110% he will become the Prime Minister of Pakistan, ठीक है, जब तक आर्मी चीफ यह ना बोले कि नहीं है, तो बिल्कुल ही नाला है किसको ठाओ, अगर किसी ने कुछ इंटेफेरेंस नहीं करा और आर्बी नूट्रल रही, इम्रान खान बन जाएगा, प्राइमिनिस्टर इम्रान खान फिल बोलेगा, हमरे लेट अच्छा है, इंडिया के लिए, पाकिस्तान में मेरे भाई हो, पा और दफा कर देता है, और उसका कोई ना कोई याल एक निगल नहीं बीचाई है, अब हमारे कहने से या करने से नहीं हो जाता, लेकिन देखो आगे फ्यूचर में जरूर इसके इस पर कोई बात जरूर होगी, तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, सबसे पहले तो ज अमिननसी या वीटो नहीं मिल रहा है, तो ये यूएन पे सवाल खड़ा करता है, क्योंकि जैसे मेजर साब ने कहा है, फिफ्ट लार्जेस एकोनोमी है, थर्ड लार्जेस आर्मी है, सेकेंड लार्जेस पॉपुलाशन है, हमारो वन साथ में से एक अदमी इंडियन है, तो उसको ही रेप्रेसेंटेशन नहीं मिल रहा है, यूएन जैसे फॉरम पे तो ये तो के लिए सोचने वाली बाठ है, और जो 1945 में सेकंड वर्वर के बाद ये संगठन बना था, उसके बाद आज तक उसमें रिफोर्म सी नहीं लाए गए, जो पांच मेंबर्स, पर्मिनन में नहीं किये जा सकते हैं, और बाकिस सब कंट्री तो इंडिया को उसमें सामिल करने के लिए रेदी है, लेकिन चाइना हर बार उसको नहीं मानता है, और चाइना मानने का भी नहीं, उसको दूसरी तरीके से जैसे मेजर साब ने कहा है, उसी तरीके से उसको कुछ ना कुछ कर लेकिन यह तो सब पूरे UN को सोचने चाहिए कि अगर चीज कंट्री इतनी टेजी से आके बड़ी एकोनोमी अच्छी है और मिलेटरी अच्छी है अगर उनको ही रेप्रेजेटेशन नहीं मिलेट तो फिर ऐसे संगठनों का क्या फाइदा है और जो हम यह बात सही है कि जब हम अंगरेट से आशार हुए थे तब हमारी हालत इतनी अच्छी नहीं थी लेकिन आज तो हम कितनी तरकी कर रहे हैं और कई सारे ऐसे देशों को भी जिसको जरू थे उसको हल्प भी कर रहे हैं हमने वैक्षिन भी कोवेट के समय कई सारी कंट्रीज को फ्री में दी थी और जहां पर भी नेच्रल डिजास्टर आता है तो हम पहले पहुंच आते हैं उनकी मरट करने के लिए जैसे अभी अभी तरकी में हमने किया था वैसे तो वह हमारे तरकी के साथ इतने अच्छे रिस्ते नहीं लेकिन फिर भी जब उनको जरूर अठी है तो हम कई सारे डेसों में से पहले थे कि वहाँ पर पहुंच गए अमरेट के लिए उनका हाथ बढ़ा है और जो पाकिस्तानी जो कंपनी है वो निउक्लियर और मिस समगल कर रहे तो वो अपनी आकाट पर ही आएगे ना उनको आता ही क्या है अगर उनको पैसे की जुरूर थे तो यह सब तो हरकटे करेंगे क्योंकि यह सोचते तो नहीं है कि हम इंडेस्ट्री लगा ले या एक्सपोर्ट हमारा बढ़ा के वहां से पैसे कमाए ऐसे ही कटि से निकल है तो ऐसे कुछ ने कुछ घटना है होटी ही रहती है वहाँ पर तो कुछ ही समय में फिर से यह FATF में जाने वाले है और फिर चिलाएंगे कि इंडिया की साजी से अमरिका की साजी से लेकिन अपनी खुट की ही हरकट ऐसी है तो फिर FATF या दुनिया भी क्या कर ल जाए तो आपके क्या विचार है वो हमें कॉमेंट सेक्शन में लिख के जरू बटा अगर वीडियो पसना है तो लाइक करना मत बूलिए और चैनल पेने है तो सब्सक्राइब करना भी मत बूलिए